प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसमें आप देखो, निम्नलिखित विषयों में से किन्हीं दो विषयों पर सुंदर लेख में निबंध लिखना है। अच्छी राइटिंग में निबंध लिखना है। विषय है पुस्तकालय, मेरे जीवन का आदर्श, जीवन में कंप्यूटर की उपयोगिता और दिल्ली में बढ़ते अपराध। आपके घर का पता बदल गया है, यहाँ देखो। अपने विद्यालय की प्रधानाचार्य जी को बस रूट बदलने के लिए प्रार्थना पत्र लिखो, एप्लीकेशन लिखनी है इसमें। उसके बाद अपने पिताजी को पत्र लिखकर विद्यालय में आयोजित समर कैंप में शामिल होने की अनुमति तथा शुल्क की जानकारी दो। नेक्स्ट हमारा आता है किसी समाचार पत्र के संपादक को अपनी स्वरचित कहानी या कविता छापने के लिए आवेदन पत्र लिखो। ये सब तरीके बताए गए हैं वीडियोस में, मैंने और वीडियोस जो बना रखे हैं वहाँ पर भी आप देख सकते हो। उसमें कविता का शीर्षक है मेरा देश और कहानी का शीर्षक है दीपक और सूर्य। अपने गांव के ब्लॉक प्रमुख के कार्यालय में जाकर साक्षात्कार माध्यम से पता लगाओ कि वह आपके क्षेत्र की समस्याओं की जानकारी कैसे एकत्रित करते हैं तथा उचित कार्रवाई करते हैं। अपने घर के किसी बुजुर्ग सदस्य का इंटरव्यू लेने के लिए प्रश्नों की सूची तैयार करो तथा उनके जवाब रिकॉर्ड करके उसकी रिपोर्ट लिखो, जानकारी लिखो। बाल रामायण पूरक पुस्तिका पढ़कर उस पर प्रश्नोत्तरी तैयार करो, कम से कम पचास शब्दों में। लोकोक्तियाँ, इनमें ऊंची दुकान फीका पकवान यानी झूठा मान, दूध का दूध पानी का पानी यानी सही न्याय, घर का बेदी लंका ढाए यानी विश्वासघाती, चिराग तले अंधेरा, ये सब आपको लिख करके वर्क करना है। यहाँ पर और कई सारी लोकोक्तियाँ हैं जो आपकी भाषा को अच्छा बनाएंगे और प्रैक्टिस करते रहिए। उसके बाद देखिए विलोम शब्द लिखने हैं आपको। यहाँ पर अक्षम का सक्षम है, अधिक का न्यून है, अनुकूल का प्रतिकूल है, ये सब विलोम शब्द आपको लिखने हैं। Hindi के समाचार पत्रों में से कोई दस प्रमुख सूचनाएं चित्र सहित काटकर अपनी स्क्रैप फाइल में चिपकानी है और उनका सार लिखना है अपने शब्दों में, खुद की अपनी भाषा में उनका सारांश लिखना है। याद करने के लिए कार्य दिया गया है। निम्नलिखित कार्य को भलीभांति समझते हुए याद कीजिए। ये सब आपको याद करना है। अगर मगर करना, आकाश पाताल एक साथ करना, ये सब आपको लिखना है और लिख करके भी याद कर सकते हो।
उसके बाद यहाँ पर भी सभी मुहावरे आपको बताए गए हैं। ये भी याद करने का कार्य है। इसमें समानार्थी शब्द हैं, यानी कि जिनका अर्थ एक जैसा हो। अनुचर सेवक को भी कहा जाता है, आंख नयन को भी कहा जाता है, आनंद उल्लास को भी कहा जाता है। ये सारे समानार्थी शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, ये आपको ये लर्न करने हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनुकरण करने योग्य, अनुकरणीय, ये भी लर्न करना है। सभी कार्य स्क्रैप बुक में तैयार किए जाएंगे, यानी आपकी स्क्रैप फाइल तैयार होगी। और ये आपका गर्मी की छुट्टियों के लिए गृह कार्य था।